हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं UPSI का जो रिज़ल्ट है आपका वो कब तक आएगा और कट ऑफ इसमें आपकी क्या रह सकती है और इसका जो रिवाइज्ड आंसर की है वो आपकी कब तक आ जाएगी। इन सभी पर मैं आपसे बात करने वाला हूं। और जो इसके अंदर बताया गया था कि जो आपका रिवाइज्ड रिज़ल्ट है, सॉरी रिवाइज्ड आंसर की है, वो आपकी कब तक आ जाएगी, इस वीडियो में मैं आपसे सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप इस नोटिस के अंदर देख सकते हैं, ये नोटिस जो है 11 फरवरी को पब्लिश किया गया था और इसके अंदर जो है आयोग ने साफ लिखा हुआ था कि ये रही आपकी, ये आपकी आप देख सकते हैं UPSI वाली ये ये भर्ती है के बारे में इन्होंने डिटेल दी है। इसमें लिखा गया है कि ऑनलाइन लिखित परीक्षा जो कि है डेट दी हुई है, इसमें संपन्न करा ली गई थी और जो आपकी आपत्तियां हैं वो भी इन्होंने ले ली हैं, जिनका परीक्षण किया जा चुका है और dv/pst के लिए अलॉट करने के लिए इनकी जो कार्य कार्रवाई है वो चल रही है, ये इन्होंने साफ-साफ लिख दिया है। अब कुछ लोग का कहना है कि जो वैकेंसी है वो कैंसिल हो जाएगी, वैकेंसी कैंसिल हो जाएगी। तो वैकेंसी कैंसिल होने के कोई भी चांस नहीं है, क्योंकि कोई भी वैकेंसी हो कोर्ट केस के अंदर जाता ही है। और इसके अंदर आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो मुद्दा है कोर्ट केस में जाने का वो कितना पावरफुल है। उसमें सिर्फ एक मुद्दा यह है कि कुछ कैंडिडेट्स के जो हैं मार्क्स एक सौ अट्ठावन तक आ गए हैं, 160 के अंदर से, सॉरी जो सवाल ठीक हुए हैं वो इतना आ चुका है। तो कुछ जिनके मार्क्स थोड़े से कम आए हैं वो चाह रहे हैं कि या तो री एग्ज़ाम हो, री एग्ज़ाम हो या फिर जो ये वैकेंसी है ये ख़त्म कर दी जाए, दोबारा से इसका पेपर लिया जाए। तो ऐसा तो देखो संभव है नहीं, क्योंकि एक वैकेंसी को कंडक्ट कराने में जो प्रशासन बोर्ड है उसका भी काफ़ी पैसा और काफ़ी कैंडिडेट और काफ़ी जो उनके एम्प्लॉयज़ है वो काम पे रखे जाते हैं, तो काफ़ी पैसा जो है खर्च हो जाता है। तो दोबारा तो वैकेंसी नहीं होगी, इसी वैकेंसी पर आपका जो रिज़ल्ट है वो आएगा। और मैं अगर बात करता हूँ इसकी कट ऑफ के बारे में, तो कट ऑफ के बारे में मैं बात यहाँ पे आपको बताता हूँ। जो इसकी कट ऑफ है कट ऑफ आपकी जो 2015 में रही थी उससे थोड़ा सा ज़्यादा जा सकती है, क्योंकि ये चार पाँच साल बाद में हुआ है एग्ज़ाम और इसके अंदर जो कैंडिडेट है वो भी ज़्यादा अपीयर हुए थे। अब की बार 2020-21 की अगर मैं बात करता हूँ तो जो कैंडिडेट हैं वो लगभग साढ़े सात लाख कैंडिडेट जो हैं आपके अपीयर हुए थे। साढ़े सात लाख का मतलब ये बनता है कि एक पोस्ट पर आपका seventy nine seventy nine candidate की जो है वो फाइट है, जो कि ये फाइट कुछ भी नहीं है, ये नेग्लिजिबल वो है फाइट। इसके अंदर आपके साढ़े सात लाख के अंदर आपके कुछ कैंडिडेट ऐसे होंगे जो क्राइटेरिया रखा गया था कि 35 नंबर आपको लाने ही लाने हैं, 35 मार्क्स हर सब्जेक्ट में, वो फुलफिल नहीं कर पाए होंगे। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनके मार्क्स तो सौ होंगे, लेकिन जो 35 नंबर का क्राइटेरिया है हर सब्जेक्ट का वो फुलफिल नहीं कर पा रहे होंगे, तो वो कैंडिडेट जो हैं वो फेल हो जाएंगे। अब कुछ कैंडिडेटों का इसमें डाउट है कि अगर मेरे जो मार्क्स हैं वो तेरह हैं, मतलब मेरे जो सवाल ठीक है तेरह हैं चालीस में से, तो मेरे को जो है नॉर्मलाइजेशन के अंदर पास कर दिया जाएगा। लेकिन मैं उन कैंडिडेटों को ये बताना चाहता हूँ कि अगर मान लो, मैं आपको एग्जांपल के थ्रू जो है समझाना चाहता हूँ, अगर मान लो किसी वैकेंसी में सौ वैकेंसी हैं और जो कैंडिडेट हैं वो हज़ार कैंडिडेट अपीयर हुए हैं। अब इस इन, इनके अंदर से जो सौ कैंडिडेट हैं उनका जो क्राइटेरिया है वो फुलफ़िल नहीं हो रहा मान लेते हैं, लेकिन जो 900 कैंडिडेट है उनका क्राइटेरिया जो है वो फुलफ़िल है। तो जो ये 900 कैंडिडेट हैं यही तो इन 100 पोस्टों पर फाइट करेंगे, और नॉर्मलाइजेशन अगर इनको मिलता है तो इनका स्कोर ज़्यादा होगा, और अगर इनको नॉर्मलाइजेशन मिलता है तो पहले तो ये क्राइटेरिया फुलफ़िल करेंगे, उसके बाद कहीं जाकर ये कट ऑफ पर जाएंगे। तो इनका जो है जो सेक्शनल कट ऑफ में रह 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 सेक्शनल कट ऑफ में जो पास नहीं हो पाए हैं उनके लिए अगर मैं बात करता हूँ तो सेक्शनल कट ऑफ जो भी कैंडिडेट पास नहीं कर पाया है, अगर उसका एक मार्क्स से या दो मार्क्स से रह गया है तो वो उम्मीद रख सकता है, लेकिन उम्मीद कभी भी टूट भी सकती है।
सेक्शनल कट ऑफ में जो लोग रह गए हैं वो बहुत मुश्किल हैं कि सेक्शनल कट ऑफ में पास कर दिए जाएं, क्योंकि।
पिछली बार की अगर मैं बात करता हूँ तो 20 में से जो बंदे 19 लाए थे या जो 18 लाए थे उनको पास कर दिया गया था। वो पास किस लिए कर दिया गया था? क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट जो थे वो सेक्शनल कट ऑफ को क्लियर नहीं कर पाए थे और जो भर्ती बोर्ड है यानी कि जो डिपार्टमेंट है वो चाहता था कि हम ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को इसी भर्ती में पास करवा लें। फिर भी 3500 के करीब वैकेंसी थी, फिर भी उनके 1900 जो वैकेंसी थी वो खाली रह गई थी। इसलिए उन्होंने जो किया था कि अगर किसी के 19 आ रहे हैं, 18 आ रहे हैं 20 में से, तो उनको पास कर दिया गया था। लेकिन कुछ कैंडिडेट का ऐसा था जिनका 20 नंबर था तो उनको घटा के कम भी कर दिया गया था। तो ये जो सारी चीज़ है ये आपकी डिपेंड करेगी नॉर्मलाइजेशन पर, और नॉर्मलाइजेशन होगा आपकी शिफ्ट के अनुसार। आपकी शिफ्ट जो थी वो टफ थी, टफ थी या फिर इजी थी या फिर मॉडरेट थी, ये डिपेंड करेगा आपका उस पर। लेकिन अगर आप, जैसे कि आप जानते हैं कि आपका जो ये है तीन फेज़ में एग्ज़ाम हुआ, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो जो थर्ड फेज़ वाले हैं उनको थोड़ा फ़ायदा इसलिए हुआ है क्योंकि उनको टाइम ज़्यादा मिल गया है, लेकिन उनका जो एग्ज़ाम था वो थोड़ा सा टफ आया है। सेकंड फेज़ वाले जो थे उनको थोड़ा टाइम ज़्यादा मिला है तो उनका जो एग्ज़ाम है वो मॉडरेट आया है। लेकिन जो फर्स्ट फेज़ वाले कैंडिडेट थे उन्हें टाइम नहीं मिल पाया तो उनका एग्ज़ाम इजी टू मॉडरेट आया है। तो ये आप मानकर चल सकते हैं। और सभी जो बोर्ड होते हैं वो एग्ज़ाम कंडक्ट कराने का जो तरीका होता है वो यही होता है कि या तो टफ से स्टार्ट होगा एग्ज़ाम या फिर इजी टू मॉडरेट से एग्ज़ाम होगा। अब बहुत ही इजी एग्ज़ाम आपको देखने के लिए नहीं मिलते हैं, चाहे वो ग्रुप डी का एग्ज़ाम हो या फिर आपका रेलवे का हो या फिर आपका कांस्टेबल का हो। इतने इजी एग्ज़ाम आपको अब देखने के लिए नहीं मिलते। इजी टू मॉडरेट ही पेपर का लेवल रहता है। और अगर मैं सभी शिफ्ट के एनालाइज के बात करता हूँ यूपीएसआई के अंदर, तो सभी शिफ्ट के अंदर जो एग्ज़ाम लेवल रहा है वो लगभग लगभग सेम ही रहा है। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि फर्स्ट फेज़, सेकंड फेज़ और थर्ड फेज़ के बारे में कि उनको टाइम ज़्यादा मिला, तो इसमें थोड़ा उलटफेर हो सकता है दो तीन नंबर का, जैसे पिछली बार हुआ था। वो तो जब ये रिज़ल्ट देंगे जब ही आपको पता चल पाएगा। इन सब के बाद अगर मैं UPSI की जो कट ऑफ है वो आपको बताऊं तो यूआर के लिए आपकी जो कट ऑफ है वो आप मानकर चलिए कि अगर आपके 105 प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप रनिंग की तैयारी कर सकते हैं। और आपके ओबीसी में अगर 98 प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप रनिंग की तैयारी कर सकते हैं। वहीं अगर आप एससी, एसटी इन सब में हैं तो आपका जो स्कोर है वो अगर 88 प्लस स्कोर आपका बन रहा है तो आप रनिंग की तैयारी इसके अंदर कर सकते हैं। वहीं एक कैटेगरी इसके अंदर और है E W S. E W S की जो वैकेंसी है वो you are sorry जो कट ऑफ है वो you are से plus minus two minus two ही होगी। ई ई डब्ल्यू एस की जो आपकी कट ऑफ है वो you are से माइनस दो मान सकते हैं आप, यानी कि इनका मान सकते हैं कि 102 या फिर 103। अब ये कट ऑफ आपकी ऐसे क्यों जा सकती है, क्योंकि इन्होंने पहले ही बताया है कि हम जैसे इन्होंने एग्ज़ाम कंडक्ट कराया था फेज़ में, उसी तरीके से ये रिज़ल्ट भी फेज़ वाइज देंगे। इन्होंने कहा कि फर्स्ट फेज़ के रिज़ल्ट में हम बीस हज़ार कैंडिडेट को जो है D V P S T के लिए बुलाएंगे। अब इसके अंदर से बहुत सारे कैंडिडेट जो है निकलेंगे भी, क्योंकि एक पोस्ट पर लगभग लगभग दो कैंडिडेट का इन्होंने सिलेक्शन किया है फर्स्ट फेज़ के अंदर। अगर इन्हें इसके अंदर कैंडिडेट नहीं मिल पाते तो ये सेकंड लिस्ट जारी जारी करेंगे, किसके अंदर ये दस हज़ार को बुलाएं या फिर एक हज़ार को बुलाएं, ये वैकेंसी पर डिपेंड करेगा। लेकिन फर्स्ट लिस्ट के अंदर ये जो हैं बीस हज़ार कैंडिडेट को बुलाएंगे डीवी और पीएसटी के लिए। अगर मैं बात करता हूँ इसका रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, तो आप मानकर चलिए कि मार्च के लास्ट में आपको इसका रिज़ल्ट जो है और D V P S T की जो डेट है वो आपको देखने के लिए मिल सकती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आप मेरी बात से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you for watching.